हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका आपके ही अपने चैनल Fantasy Lucky11 पर। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Match 2 T10 का, जो खेला जाने वाला है Bohemian वर्सेस United के बीच में। जी हाँ, Match 1 ऑलरेडी कवर हो चुका है और काफ़ी कुछ अपडेट वहां पर दी है मैंने, और अगेन इस वीडियो में भी बहुत सारी अपडेट मैं देने वाला हूं। तो बुक ले लीजिएगा, पेन ले लीजिएगा, नोट डाउन कर लेना small league में कौन से प्लेयर लेने हैं और Grand league में कौन से प्लेयर लेने हैं दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपने सारे दोस्तों को thanks कहना चाहूँगा जो मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, वीडियो को शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया हुआ है। आपको अगर वीडियो से फ़ायदा हो रहा है, वीडियो से पैसे बना रहे हो, तो ज़रूर है कि आपको वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, कमेंट भी ज़रूर करना है दोस्तों, ठीक है। मेरा ही वीडियो नहीं, जिसका भी वीडियो आप देखते हो और उससे आपको फ़ायदा होता है, उससे आपको नॉलेज मिलता है और उससे आप पैसे बना रहे हो, तो आपको thanks कहना ही चाहिए सामने वाले को, क्योंकि आपको अगर कोई चीज़ फ्री में दे रहा है तो आपको भी रिटर्न में कुछ देने का आदत होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं अभी वीडियो की। वीडियो में अगर बताऊँ तो मैं पिच रिपोर्ट यहाँ पर, तो सबसे पहले आप यहाँ पर एक चीज़ मैं बता दूँ कि दोनों में से एक team थोड़ी स्ट्रांग है, दूसरी थोड़ी कमज़ोर है। अब जाहिर सी बात है Bohemian यहाँ पर मुझे थोड़ी स्ट्रांग नज़र आ रही है as compare to United. Okay, United के पास उतने अच्छे एक्सपीरियंस बैट्समैन और ना ही बॉलर है, बट ठीक है, थोड़ा बहुत वो फाइट कर सकते हैं, मैं अभी से बता देता हूँ। एवरेज स्कोर यहाँ पर आसपास अगर कहूँ तो 100 रन के आसपास तो आप आ, मान के ही चलिए कि इतने बन जाएंगे अगर बैटिंग पहले Bohemian करती है तो। बात करते हैं Bohemian के स्क्वाड की। डिटेल एनालिसिस तो ऑलरेडी मैंने कर दिया है पहले ही वीडियो में, इस वीडियो में भी चलिए थोड़ा बहुत डिटेल हम जान लेंगे प्लेयर के बारे में। Bohemian के स्क्वाड को अगर कवर करूँ तो सबसे पहले अली वकार। अली वकार ऐसे प्लेयर है जिनको कभी कभार ओपन के लिए भी भेजा जाता है। अभी हो सकता है कि team पहले बैटिंग कर रही है तो team को इसमें अली वकार को कभी कभार सरप्राइजिंगली ओपन करने भेज दिया जाता है। हालांकि इनका कंट्रीब्यूशन बॉलिंग से तो रहेगा ही। T10 में अगर इनके डेटा पे नज़र डालूँ तो अगर 25 Match में 18 विकेट इन्होंने लिया हुआ है। बैटिंग से कुछ खास किया नहीं है, बट इनको अचानक में ही ओपन करने कभी कभार भेज दिया जाता है। इसीलिए small league में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं अली वकार। मिनी GL में तो आप सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। अमृत राय, अमृत राय का T10 का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, 12 Match में 8 विकेट ली है जो कि कम नहीं होती। तो अमृत राय को भी हम small league में अपनी team में ट्राई कर सकते हैं। सारा कुछ डिपेंड रहेगा प्लेइंग 11 team की क्या आती है। तो small league की कैटेगरी में नोट डाउन करके रख लीजिए अमृत राय का नाम भी दोस्तों, ठीक है। हम आगे चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पर आरिफ जावेद की। आरिफ जावेद की बात करूँ तो आपके लिए Grand league पिक ही रहेंगे, Grand league में ही इनको ट्राई करना, small league में हम नहीं लेंगे।
अशोक रेड्डी, डेटा अगर बात करूं तो करियर में 12 Match में 11 विकेट ली है, T10 का एक्सपीरियंस नहीं है, Grand league में आप ट्राई कर सकते हो। दिनेश ठाकुर, दिनेश ठाकुर की अगर बात करूं यहाँ पर तो मैं आ, सात Match में चार विकेट ली है, बैटिंग से कुछ उतना खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो हमारे लिए Grand league पिक हो जाते हैं। इमरानुल हक, इमरानुल हक की बात करूं तो साठ Match में अठारह विकेट है, बैटिंग से भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, प्लस T10 में भी पाँच Match खेली है, कुछ अच्छा रिकॉर्ड नहीं बता रहा है, तो हमारे लिए ये भी Grand league पिक रहेंगे, नहीं भी लेंगे नहीं भी यूज़ करेंगे तो भी चलेगा इनको। बात करते हैं जावेद की। जावेद इकबाल की बात करूं तो team के लिए कैप्टनसी करते हैं, मिडल मिडल ऑर्डर में कभी कभार बैटिंग भी करते हैं, प्लस इनका बात करूं T10 में रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, एवरेज प्लेयर ही है, बट सबके पास रहेंगे ही small league में, इसीलिए हमारे लिए भी इम्पोर्टेंट पिक हो जाते हैं। तो small league में जावेद को भी हम ज़रूर ट्राई करेंगे अगर खेलते हैं तो। आगे चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पर कमल सिंह। कमल सिंह की यहाँ पर बात करूँ तो 41 Match में 40 विकेट ली है अपने करियर के अंदर। राइट आर्म स्लो बॉलिंग ये करते हैं, T10 में कुछ खास किया नहीं है, तो मैं इनको small league में अवॉइड ही कर रहा हूँ। Grand league में आपको ट्राई करना है तो आप ज़रूर ट्राई करना। क्षितिज पुरी, क्षितिज पुरी चार Match करियर की खेली है, एक विकेट लिया है, Grand league में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज नहीं करोगे तो भी चलेगा। M D Ali, M D Ali की बात करूँ तो यहाँ पर चार Match में कुछ अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, तो हम small league में नहीं लेंगे, GL में ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं मोहम्मद नबील, मोहम्मद उस्मान और मोहम्मद ज़ुबैर की। तीनों को ही बहुत मौके मिले हैं T10 के अंदर, पर कुछ उतना खास परफॉर्मेंस इन्होंने तीनों ने भी नहीं दिया हुआ है। हालांकि मोहम्मद नबील और मोहम्मद उस्मान ने तो ओपन भी करने आए हैं बैटिंग के लिए, पर कुछ खास रन नहीं मारे हैं। अगर खेलते हैं तो आप इनको लगभग एक आधा team में मिनी GL में ट्राई करना, small league में तो मैं इग्नोर ही कर रहा हूँ, GL वगैरह में भी ट्राई कर सकते हो अगर खेलते हैं तो। आप देख सकते हो तीनों का ही रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, ना ही करियर में कुछ अच्छा किया है, ना ही T10 में कुछ तीनों ने अच्छा किया है दोस्तों। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पर निर्मल कुमार की। निर्मल कुमार की बात करूँ तो इनका थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन रहता है team के अंदर, कैचेस वगैरह भी ले लेते हैं। नौ Match में नौ, उन्नीस Match में नौ विकेट T10 के अंदर तो ली ही है, प्लस यहाँ पर करियर में काफ़ी अच्छा बॉलिंग से इनका रिकॉर्ड नज़र आ रहा है। तो खेलेंगे तो मिनी GL में सीवीसी तक ट्राई कर सकते हो, और रिस्क लेना है तो small league में इनको लेने का रिस्क आप ले सकते हो अगर मल्टीपल team से खेलते हो तो।
उसके बाद बात करूं तो प्रताप जगताप, प्रताप जगताप है वो विकेट कीपिंग करते हुए team के लिए नज़र आ सकते हैं और कुछ खास प्लेयर नहीं है, आप अगर चाहो तो नहीं लोगे इनको तो भी चलेगा। हाँ, GL में एक आधा team में ट्राई कर सकते हो, हो सकता है विकेट कीपिंग से दो तीन कैच ले ले और कुछ दस पंद्रह रन मार दे तो आपके लिए Grand league में अच्छा खासा विन करा सकते हैं। रविंद्र सिंह, रविंद्र सिंह की बात करूं तो इक्यावन मैच में अट्ठाईस विकेट है, प्लस T10 के अंदर क्या है ये कंटिन्यूस बॉलिंग करते हुए नज़र आते हैं दोस्तों। एक ओवर इनका अच्छा जाता है तो दूसरा ओवर भी ये करते ही है दोस्तों। हालांकि इनको विकेट नहीं मिलते उतने, बट बॉलिंग ये करते हुए तो नज़र आते ही है। तो small league के अंदर इनको लेना नहीं लेना थोड़ा रिस्क ही रहेगा, बट मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ, मैं इनको small league में नहीं लेने वाला। मिनी GL में लगभग आप इनको सीवीसी तक ट्राई कर सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में अगर बात करूँ तो ये तीसरे चौथे नंबर पर, पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने भी आ जाते हैं, बट वैसे कुछ रिकॉर्ड उनके खास नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर इम्पॉर्टेंट प्लेयर की जो आपके लिए रह सकते हैं। सबसे पहले ऋतिक तोमर। ऋतिक तोमर की बात करूं तो देखिए ऑलराउंडर परफॉर्मेंस इनका नज़र आ रहा है। ऊपर से one down two down batting के लिए भी आ जाते हैं, right arm medium fast bowling करते हैं, प्लस अठारह मैच में दो पचास लगा चुके हैं T10 के अंदर और बारह विकेट भी ले चुके हैं। तो सी वी सी भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो इनको small league के अंदर और मिनी GL के अंदर। हालांकि सबाउन दवेजी के ऊपर तो सारे ही लोग जाने वाले हैं और 32 मैच में देख सकते हो 650 T10 के अंदर लगाई है, 28 विकेट भी लिया है। अब सबाउन दवेजी की एक चीज़ है कि वो बॉलिंग कंटिन्यूस नहीं करते, कभी करेंगे कभी नहीं करेंगे। अगर team के पास सात आठ बॉलर ऑलरेडी है तो उस केस में सबाउन दवेजी बॉलिंग नहीं करेंगे, ये बात ध्यान में रखना दोस्तों। तो उसके हिसाब से ही सीवीसी आपको बनाना है। तो जब भी लाइनअप आएगा तो आपको ध्यान रखना होगा कि team के पास बॉलर कितने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर आ, साहिल ग्रोवर की। साहिल ग्रोवर भी इम्पोर्टेंट इसीलिए बढ़ जाती है small league के अंदर क्योंकि ये ओपन करते हैं दोस्तों ज़्यादातर। अब प्लेइंग इलेवन आने पर अगर हमें पता चलता है कि हमें साहिल ग्रोवर ओपन करने वाले हैं तब इनके इनको हम ज़रूर लेंगे अपनी small league team में, अदरवाइज़ इनको हम नहीं लेंगे। इक्कीस मैच में देख सकते हो T10 में उतना कुछ खास रन नहीं मारे हैं, पाँच विकेट ली है दोस्तों। हालांकि रिसेंट में बॉलिंग करते हुए नज़र तो आ रहे थे, बट मुझे नहीं लगता कि अब वो कंटिन्यू बॉलिंग करेंगे। विकेट कीपिंग करते हैं तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पर सकलेन मुख्तार की।
सकलेन मुख्तार ने यहाँ पर 16 Match T10 के खेले हैं, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं, प्लस दो ही विकेट लिया है, तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नज़र नहीं आ रहा है। मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, प्लस चौके छक्के भी कुछ उतने ज़्यादा नहीं मारे हैं, ठीक है। तो फिर भी ज़्यादातर लोग इनको ट्राई करने के रिस्क लेंगे। आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो ज़रूर ले सकते हो। मैं इनको small league में नहीं ट्राई कर रहा हूँ। मिनी GL में लगभग सीवीसी भी इनको ट्राई कर सकते हो। सौरभ ककारिया, सौरभ ककारिया का करियर का स्टेट देखूं तो 39 Match में 38 विकेट है। T10 का इनको 14 Match का एक्सपीरियंस है, जिसमें से 9 विकेट इन्होंने लिया हुआ है, तो काफ़ी अच्छा बैलेंस नज़र आ रहा है। small league में आप ट्राई कर सकते हो अगर आपको team में जगह बनती है तो रिस्क ले सकते हो। मल्टीपल team बनाते हो तो रिस्क ले सकते हो, क्योंकि लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है दोस्तों, तो लेफ्ट आर्म बॉलर की हमेशा से ही इम्पोर्टेंस रहती है, तो आप एक आधा team में ट्राई कर सकते हो। साजी भुयान, साजी भुयान की बात कर लूँ तो यहाँ पर 29 Match है करियर में, 34 विकेट है, एक सेंचुरी, पाँच हाफ सेंचुरी, तो काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इनका। Three down, four down, open सब पोजीशन पर ये बैटिंग कर लेते हैं, प्लस बॉलिंग में भी पहला दूसरा ओवर करते हुए नज़र आते हैं। T10 के अंदर तो इन्होंने चौदह Match में बारह विकेट ली है, जो कि काफ़ी अच्छी है, और इनको सीवीसी के लिए भी हम ट्राई आंख बंद करके कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ट्राई करेंगे नहीं, आप करोगे तो आपके लिए फ़ायदे में रहेगा दोस्तों। तो लगभग इनको ट्राई ज़रूर करना आ, मिनी GL और small league में दोस्तों। आगे चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पर फरहाद की। अब्दुल सुहास फरहाद चौदह Match में सोलह विकेट है T10 के अंदर, बॉलिंग से इंपॉर्टेंट रहेंगे और मस्ट पिक रहेंगे small league के अंदर। सुमित पोखरियाल की बात करूं तो 68 Match करियर का खेला है, 67 विकेट ली है दोस्तों। वहीं T10 पे नज़र डालूँ तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, इसीलिए मैं इनको अवॉइड कर रहा हूं अपनी small league की team में। आप चाहो तो मिनी GL और Grand league में इनको ट्राई एक team में कर सकते हो। सुरजीत सिंह का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है तो हम ध्यान नहीं देंगे। वहीं बात करूं वाहिद की, वकार अजीम और वसीम सरदार की, तो तीनों ने ही कुछ खास किया नहीं है T10 के अंदर। हालांकि वसी रहमान, वसी वहीद रहमान और वसीम सरदार बॉलिंग तो करते ही है कंटिन्यू T10 के अंदर, बट उनको विकेट बहुत कम मिलती है यार, तो ना के बराबर ही रहती है। एक आधा Match में एक आधा दो विकेट ले जाए वो अलग बात है, बट आप देख सकते हो बारह बारह Match तो खेली है पर विकेट उतनी नहीं ली है, तो मैं इनको अवॉइड कर रहा हूँ small league के अंदर। Grand league में आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो।
वहीं एक प्लेयर और है जो कि जाहिद महमूद मिडल ऑर्डर में बैटिंग कर लेते हैं और टू डाउन थ्री डाउन पर बैटिंग के लिए आते हैं। बॉलिंग से तो कोई कंट्रीब्यूशन का नहीं रहता, बट मिडल ऑर्डर में टॉप ऑर्डर अगर कोलैप्स होता है तब इनकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो small league में आप चाहो तो उनको ट्राई कर सकते हो, अगर आप ले ले लिए अपनी team में तो उस कब लोगे जब आप ऐसा सोचते हो कि हाँ सामने वाली team की बॉलिंग बहुत अच्छी है, विकेट गिर सकती है, उस केस में ओपनर को ड्रॉप करने के बाद इनको आप अपनी team में रख सकते हो, ये सोचकर कि मिडल ऑर्डर में आएंगे और कुछ रन मारेंगे। सीवीसी तो small league में बनाने जैसे है नहीं, बट हाँ मिनी GL में और GL में आप इनको सीवीसी ट्राई कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ सारा के सारा प्लेयर का डेटा आपको समझ में आ गया होगा। बहुत मेहनत लगती है दोस्तों सब डेटा निकालने में, डिटेल निकालने में और समझाने में दोस्तों। तो मेहनत के लिए आपको वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। प्लेइंग इलेवन की बात करूँ तो यहाँ पर लगभग सबाउन दवेजी अक्सर ओपन करते हुए नज़र आते हैं। साहिल ग्रोवर भी उनके साथ ओपन कर सकते हैं। Team के पास और भी बहुत सारे ऑप्शन है ओपन के लिए, जो कि है सकलेन मुख्तार है, अली वकार है, मोहम्मद उस्मान है, मोहम्मद नबील है दोस्तों, जो ओपन के ओपन किया हुआ है इन्होंने कुछ मैचेस के अंदर दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रह सकती है। Team के पास बेंच पर बहुत सारे प्लेयर हैं जिनको मौका मिल सकता है। अब जैसे कि साहिल ग्रोवर अगर नहीं खेलते हैं तो उनके बदले प्रताप जगताप खेल सकते हैं, जो कि सातवें आठवें नंबर पर ही बैटिंग पर आते हैं, प्लस विकेट कीपिंग करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो आगे चलते हैं और बात करते हैं बॉलिंग ऑर्डर की। बॉलिंग ऑर्डर की बात करूं तो जावेद है पहला ओवर करते हुए नज़र आ सकते हैं साजिब भुयान के साथ। वाहिदुर रहमान भी है जो कभी कभार पहला ओवर करते हैं दोस्तों। मिडल ऑर्डर में बात करूं तो ऋतिक तोमर है, अली वकार है, रविंदर है और कमल सिंह है। डेथ में बॉलिंग की अगर बात करूं तो वसीम है, सुमित पोखरियाल है, सकलेन मुख्तार है, अब्दुल फरहाद है दोस्तों। की प्लेयर्स की बात करूं तो अगर आप small league खेलते हैं और हेड टू हेड की team अगर आप बना रहे हैं तो बस एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ प्लेयरों में से ही अपने प्लेयर को आपको बेस्ट प्लेयर सिलेक्ट कर लेने हैं small league के अंदर, हेड टू हेड के अंदर, और उसमें से ही आपको सीवीसी बना देना है। ध्यान में रखना प्लेइंग इलेवन के अंदर ये आठ प्लेयरों में से ही आपको अपने प्लेयर लेने हैं दोस्तों अगर small league खेलते हैं तो, क्योंकि small league के लिहाज से ही मैंने ये की प्लेयर्स निकाले हैं दोस्तों, ठीक है। की प्लेयर्स ऐसे प्लेयर होते हैं जिससे हमें मैक्सिमम पॉइंट मिलने के चांसेस होते हैं, क्योंकि इनका कंट्रीब्यूशन बैटिंग और बॉलिंग दोनों से रहता है दोस्तों, ठीक है। तो आपके लिए इतनी मैं शॉर्ट लिस्ट निकाल कर हमेशा से दे ही देता हूँ।
अब बात करते हैं Grand league के अंदर सीवीसी आप किसको ट्राई कर सकते हो। उससे पहले मैं बता दूं, small league में अगर आप मल्टीपल team बनाते हो, पाँच छः team बनाते हो, तो सबाउन दवेजी एक ऑप्शन है सीवीसी के, साजी भुयान अच्छे ऑप्शन है सीवीसी के, ओपन भी करते हैं, बैटिंग से कंट्रीब्यूशन भी करने की इनकी काबिलियत है। ऋतिक तोमर वन डाउन तक तो आते ही हैं और बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन रहता है, तो ये तीन ऑप्शन बहुत अच्छे हैं। और अब्दुल फरहाद अगर सामने कोई कमज़ोर team है और ये विकेट ले सक लेने की इनकी काबिलियत है ही, तो अगर ये इन्होंने दो तीन विकेट ले लिए, सीवीसी आपने बना दिया, तो small league में वन साइडेड विन कर ही जाओगे। वहीं Grand league की बात करूँ तो Grand league में आपको तो और भी बहुत सारे प्लेयर है, बट मेरे हिसाब से कुछ मेन प्लेयर है जिनको आपको ज़रूर सीवीसी ट्राई करना है। वो है अली वकार, सौरभ ककरिया, जावेद इकबाल और जाहिद महमूद। जाहिद महमूद की वैल्यू कब बढ़ जाती है? जब शुरुआत में विकेट गिरती है तब। ओके, ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको सब समझ में आ गया होगा। आगे हम चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट team की, जो कि है United स्क्वाड। United स्क्वाड के अगर प्लेयर पर नज़र डालें तो सबसे पहले अभिमन्यु सिंह। अभिमन्यु सिंह ज़्यादातर अक्सर देखा गया है कि ये ओपन करते हुए नज़र आते हैं। दूसरा, T10 के करियर का इनका डेटा देखें तो लगभग 16 Match खेली है, 35 रन ही हाईएस्ट है, मतलब उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। एवरेज भी मैं इन्हें नहीं मानता हूँ। हालांकि इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा रहेगा, विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं, तो कुछ ना कुछ पॉइंट आपको देते हुए नज़र आएंगे, जिसकी वजह से small league में इनको लेना भी रिस्की है और नहीं लेना भी रिस्की है दोस्तों। तो फिलहाल इनको हम small league के लिए रखते हैं अभी के लिए, बाद में जब team का लाइनअप आएगा तो और क्या कॉम्बिनेशन बनता है उसके हिसाब से हम सोचेंगे कि इनको team में रखना है या नहीं रखना है। चलिए ठीक है, अभिमन्यु सिंह का हो गया। अब आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं अभिनंदन। अभिनंदन का डेटा नहीं मिला है, एक्सपीरियंस नहीं है इनको T10 का, तो फिलहाल हम बात नहीं करेंगे। अमनदीप बिंद्रा की बात कर लूँ तो यहाँ पर पाँच Match में ग्यारह विकेट करियर में ली है, T10 का कोई Match नहीं खेला है, तो हम बात नहीं करेंगे। आगे चलते हैं और बात करते हैं यहाँ पर अंबर की। अंबर की बात करूँ तो अंबर कचाले हैं, नौ Match में ग्यारह विकेट है, प्लस एक आध Match में ओपन करते हुए भी नज़र आए हैं और कुछ ना कुछ बैटिंग से कंट्रीब्यूशन ये दे सकते हैं। हालांकि इसकी इंपॉर्टेंट बढ़ जाती है क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही कंट्रीब्यूशन रिसेंट Match में कर रहे थे। ठीक है, तो team इनके ऊपर भरोसा दिखाती है और इनको ऊपर ओपन करने भी भेजती है दोस्तों। तो इम्पोर्टेंट पिक रहेंगे small league के लिहाज से, सरप्राइज पिक रहेंगे, रिस्की पिक रहेंगे, बट आप लोगे तो वन साइड विन करोगे दोस्तों। ठीक है।
ज़्यादातर लोग इनके ऊपर अंबर के ऊपर ध्यान नहीं देने वाले हैं, बट मैंने इनका रिसेंट फॉर्म देखा है, थोड़ा बहुत अच्छा लगा है, बॉलिंग से तो कंट्रीब्यूशन अच्छा है ही, तो हमारे लिए small league में मस्ट पिक हो जाते हैं। अमित की बात करूं तो यहाँ पर कुछ खास किया नहीं है, लगभग 12 Match में तो खेले हैं T10 के और बैटिंग का मौका ही नहीं आया है, यानी कि कुछ किया ही नहीं है। अर्पण शुक्ला, अर्पण शुक्ला का भी नाम काफ़ी बड़ा है, बट यहाँ पर कंट्रीब्यूशन T10 के अंदर उतना अच्छा नहीं दिया हुआ है। आठ Match में सिर्फ चार विकेट ली है और लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। करियर के अंदर देखोगे तो तैंतीस Match में चौंतीस विकेट तो ली है, बट T10 में वहीं उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा है। आप बात करते हैं आयुष शर्मा की। आयुष शर्मा की यहाँ पर बात करूँ तो लगभग अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनका है T10 के अंदर, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस है, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे small league में और हेड टू हेड team में मस्ट पिक रहेंगे। दस Match में सात विकेट है दोस्तों और बैटिंग से भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन नज़र आ रहा है। चैतन्य पुचारे की बात करूं तो पचूरे की बात करूं तो यहाँ पर चौदह Match में करियर के अंदर ग्यारह विकेट ली है, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर है और प्लस T10 के अंदर भी चार Match में चार विकेट ली है दोस्तों। खेलते हैं तो एक आधा team में आप small league में ज़रूर ट्राई करना, मिनी GL के अंदर तो सीवीसी भी इनको ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। घनश्याम कुमार की वहीं बात करूं तो कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, दस Match खेली है T10 की, कोई खास रिकॉर्ड नहीं मिला है तो हम ध्यान नहीं देंगे। मनीष की बात करूँ तो कुछ खास इतना परफॉर्मेंस T10 में तो नहीं आया है, ग्यारह Match में ग्यारह विकेट है, बट मैं इनको इग्नोर ही कर रहा हूँ, Grand league में आप ट्राई कर सकते हो। मीत पारिक की बात करूँ तो कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। मुस्तफ़ा की बात करूँ तो small league के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और मस्ट पिक रहेंगे आपके लिए। ग्यारह Match में नौ विकेट है और करियर के अंदर 46 Match में लगभग 57 विकेट है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं, फोर डाउन और फाइव डाउन के ऊपर कभी-कभार बैटिंग के लिए भी आ जाते हैं। बात करूं यहाँ पर पवन कुकरेजा की, पवन कुकरेजा ने दो Match खेली है, कुछ नहीं किया है, बात नहीं करेंगे। वहीं इंपॉर्टेंट रहेंगे यहाँ पर पीयूष सिंह भंगेल, जो कि बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही कंट्रीब्यूशन करते हुए नज़र आते हैं team के लिए, और जब team फंसी होती है तब वो अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन करते हैं team के लिए दोस्तों। तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे पीयूष भंगेल भी, भागेल भी। आ, सामने team तो बहुत स्ट्रांग है, बट अब हम ऐसे ही प्लेयर को सिलेक्ट कर सकते हैं जिससे हमें बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही कंट्रीब्यूशन मिले दोस्तों। तो उसके हिसाब से पीयूष बागेल जो है वो इम्पोर्टेंट पिक हो जाते हैं। वहीं बात करूं प्रमोद भगौली की तो 16 Match T10 के खेले हैं और 9 विकेट लिया हुआ है दोस्तों। हालांकि फास्ट बॉलर है और ओपन भी करते हैं, इसीलिए इनकी वैल्यू बढ़ जाती है small league के अंदर। तो small league में हम ज़रूर ट्राई करेंगे प्रमोद बगौली को।
रवि ग्रोहे की हम बात नहीं करेंगे, डेटा कुछ खास नहीं है। ऋतुराज मगारे की बात करूं तो यहाँ पर तीन Match में एक विकेट है, प्लस करियर के अंदर बात करूं तो बीस Match में छः विकेट है दोस्तों। ऋतुराज मगोरे को भी आप ट्राई कर सकते हो और देखते हैं बॉलिंग बैटिंग से अगर अच्छा कंट्रीब्यूशन कर रहा तो इंपॉर्टेंट पिक हो जाएंगे small league के लिहाज से। बात करूँ यहाँ पर सौरभ अवेटी के कुछ खास मुझे नहीं नज़र आ रहा है रिकॉर्ड। श्याम गोशी का भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। विक्रांत गो गोडारे को भी आप ट्राई कर सकते हो एक आधा team में, पाँच Match में दो विकेट है। मिनी GL में आप उनको ज़रूर ट्राई करना। और जाहिद इकबाल का कुछ डेटा नहीं मिला है तो हम उनकी बात नहीं करेंगे। बात करते हैं United के प्लेइंग इलेवन की। United के प्लेइंग इलेवन में अगर देखा जाए तो ऋतुराज मगारे हैं जो ओपन कर सकते हैं अभिमन्यु सिंह के साथ, जो कि विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं team के लिए। Pramod Bagoli last season last tournament में कैप्टनसी करते हुए नज़र आ रहे थे। देखते हैं इस team इस बार कैप्टनसी उनको मिलती है या नहीं मिलती। पीयूष सिंह बाघेल है जो कि टू डाउन या वन डाउन आ सकते हैं, टू या तो फिर देखते हैं किसको team प्रमोट करती है। आयुष शर्मा है, मुस्तफ़ा नवाब है, अंबर कचाले हैं जो कि ओपन कर सकते हैं, अर्पण शुक्ला है, अमित पंगारकर है, ये भी विकेट कीपिंग कर सकते हैं, विक्रांत गोडारे हैं, चैतन्य परचुरे हैं। ये हमारी प्लेइंग इलेवन निकल कर आ रही है पहले Match के लिए। Team के पास और भी अच्छे अच्छे प्लेयर है बेंच पर जिनको team ट्राई कर सकती है। हालांकि मेरी नज़र में थोड़ी बहुत कमज़ोर team नज़र आ रही है, बट T10 है, कुछ कह नहीं सकते। बॉलिंग से बात करूं तो अंबर पहला ओवर कर सकते हैं, प्रमोद बगौली दूसरा ओवर कर सकते हैं, अमनदीप भी कर सकते हैं दूसरा तीसरा ओवर। मिडल ऑर्डर में बात करूं तो पीयूष सिंह है, मुस्तफ़ा नवाब है और डेथ में बात करूं तो अर्पण शुक्ला है, आयुष शर्मा है, विक्रांत गोडारे हैं जो डेथ में बॉलिंग करते हुए नज़र आ सकते हैं। United की की प्लेयर की बात करूं तो ज़्यादा कुछ इनके पास की प्लेयर तो है नहीं, बट थोड़े बहुत जो डेटा मिले हैं उसके हिसाब से मैंने की प्लेयर्स निकाले हैं, जिसमें से आपके लिए मस्ट पिक तो मैं बता दूं पीयूष सिंह बाघेल तो रहेंगे ही, उसके बाद में आयुष शर्मा है, प्रमोद बगौली है और मुस्तफ़ा नवाब। ये चार प्लेयर को तो आपको नहीं छोड़ना है अपनी team के अंदर। बाकी अदर प्लेयर को लेकर आप ट्राई कर सकते हो, रिस्क रिस्क अपने team में ले सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो चलिए काफ़ी कुछ मैंने आपको बता दिया है। आगे चलते हैं, बात करते हैं Grand league के ऑप्शन की। Grand league में आप ट्राई करिए ख़ास तौर पर अंबर कचाले को, आ, इनके लिए नया मौका है कुछ करके दिखाने का। T10 में तो ज़रूर कुछ ना कुछ आपको करते हुए नज़र आ सकते हैं। अर्पण शुक्ला को भी ट्राई कर सकते हो। विक्रांत गोडारे हैं, अभिमन्यु सिंह है, ओपन करते हैं, कुछ थोड़े बहुत रन मार लिए तो आपके लिए अच्छा हो जाएगा Grand league में। सौरभ अवेटी है, बॉलिंग से इम्पोर्टेंट रहेंगे अगर खेलते हैं तो।
उसके अलावा small league में जो नाम बताएं आप उनको small league में मिनी GL में ज़रूर ट्राई करना दोस्तों सीवीसी के लिए। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं हमारे small league की team की। तो small league team किस तरीके से हम बना सकते हैं इस Match के लिए, और चलिए हम बनाते हैं अपनी team. चलिए फटाफट से आपको मैं अपनी सेफ़ team एक बना के दिखा देता हूँ, क्योंकि विदाउट प्लेइंग 11 team बनाना तो एक तरीके से रिस्क ही रहता है, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस होने ही है। तो अगर वे, क्योंकि प्लेइंग 11 नहीं पता है कंफर्म, तो यहाँ पर एक नॉर्मल प्लेइंग 11 हम बना देते हैं। सबसे पहले देखो एस ग्रोवर का रिकॉर्ड विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करूँ तो एस ग्रोवर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है एज़ कंपेयर टू अभिमन्यु सिंह के। फिलहाल अभिमन्यु सिंह अगर विकेट कीपिंग करते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हो जाएंगे, बट यहाँ पर मैं जाऊँगा एस ग्रोवर के साथ। और बात करते हैं यहाँ पर अदर जो प्लेयर है विकेट कीपिंग में, जैसे कि जगताप का कुछ अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, घनश्याम का भी कुछ अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, तो हम इनको ट्राई नहीं करेंगे small league में और मिनी GL में भी ट्राई नहीं करेंगे। मिनी GL में एक आधा team बनाते हो तो दोनों प्लेयर को लेके आप अपनी एक team बना सकते हो, हालांकि मैं वो भी कब, जब अभिमन्यु सिंह विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं तब। ओके, दोनों ही team के पास दो दो विकेट कीपर है, ध्यान में रखना, उसके लिहाज से दोनों की ही वैल्यू उतनी ही बढ़ जाती है दोस्तों, ठीक है, अगर विकेट कीपिंग करेंगे तो। ठीक है, एस ग्रोवर को फ़िलहाल मैं यहाँ पर लेके जा रहा हूँ ये सोच कर के United team के सामने वो कुछ अच्छा रन मारेंगे, अगर ओपन करते हैं तो तब उनको मैं लूँगा, अगर वो ओपन नहीं कर रहे हैं तो फिर अभिमन्यु सिंह के साथ ही जाऊँगा, क्योंकि अभिमन्यु सिंह का तो ज़्यादातर कंफर्म होता है ओपन करना। अब बात करते हैं यहाँ पर बैट्समैन में। बैट्समैन में अब देखिए अमित अमित राय की अमृत राय की बात करूँ तो बॉलर है, बट इनको बैटिंग बैटमैन में दिया गया है, तो यहाँ पर फिलहाल आप उनको भी एक team में ट्राई कर सकते हो अगर खेलते हैं तो। फिलहाल यहाँ पर मैं जो मैक्सिमम पॉइंट जिससे मुझे मिल सकते हैं वो सारे प्लेयर मैं ले लेता हूँ, तो जिनके <coughs> मेरे ख्याल से खेलने की संभावनाएं भी ज़्यादा है, तो आ, ये मगारे को ले लेता हूँ यहाँ पर मैं। उसके बाद में यहाँ पर आ, मैं लेना चाहूँगा बगौली को लेना चाहूँगा, और उसके अलावा मैं यहाँ पर लेना चाहूँगा पीयूष भंगेल को। पीयूष भंगेल को भी ले लेता हूँ क्योंकि बॉलिंग और बैटिंग दोनों से इनका कंट्रीब्यूशन रहता है दोस्तों। अब यहाँ पर आप एक team में सकलेन को भी ले सकते हो, साकिब सकलेन साकिब को भी ले सकते हो और जाहिद महमूद को भी ले सकते हो अगर टू डाउन थ्री डाउन पर अगर इनकी बैटिंग आती है तो, ठीक है। फिलहाल मैं तीन बैट्समैन ले लिए हैं क्योंकि मुझे ऑलराउंडर में भी चार ऑलराउंडर लेने हैं, जिसके अंदर से नवाब तो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, आयुष शर्मा इम्पोर्टेंट है, बट यहाँ पर ऋतिक तोमर मुझे लेना ज़्यादा ज़रूरी है जो वन डाउन बैटिंग पर आते हैं। और सबाउन दवेजी को तो हम छोड़ नहीं सकते, एस भुयान को भी छोड़ नहीं सकते क्योंकि उनकी भी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है, क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों ही करते हैं। एक दो तीन ये प्लेयर यहाँ से हो गए, प्लस मैंने यहाँ पर विकेट कीपिंग ले लिया है। तो यानी कि आप देख लीजिए एस ग्रोवर ओपन करेंगे सबाउन दवेजी के साथ, तो और ऋतिक तोमर वन डाउन आएंगे। तो लगभग एक दो तीन मेरे ऊपर के टॉप के बैट्समैन तो मैंने ऑलरेडी ले ही लिए हैं, जिसमें से दो दो बॉलर कवर भी कर लिए हैं, ठीक है। अब बात करूं यहाँ पर तो United की, तो United के मैंने लगभग ऋतुराज मगारे हैं जो ओपन करते ही है, और भगेल और भगौली भगेल और भगौली की बात करूँ तो दोनों वन डाउन टू डाउन पर बैट्समैन बैटिंग करने भी आते हैं, प्लस दोनों बॉलिंग भी करते ही है दोस्तों। उसके हिसाब से एम नवाब भी है जिनकी बॉलिंग कंफर्म रहेगी ही दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर ये चार भी हमें ऐसे प्लेयर लिए हैं जिनसे हमें पॉइंट मिलने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर, अभी देखिए अब तो यहाँ पर अगर एम नवाब को आपने लिया है तो आप ये सोच रहे हो कि विकेट भी जाएगी, तो विकेट जाएगी तो ज़्यादातर ऐसा हो सकता है कि विकेट एस ग्रोवर की जल्दी गिर जाए या सबाउन दवेजी की जल्दी गिर जाए। तो हो सकता है यहाँ पर आप एस ग्रोवर की जगह अभिमन्यु सिंह को एक team में ट्राई कर लेना, ये सोच के कि एस ग्रोवर जल्दी आउट हो जाएंगे। ओके, चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर बॉलर्स की। बॉलर्स की बात करूँ तो अली वकार इंपॉर्टेंट ही रहेंगे हमारे लिए। उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट रहेंगे मैं यहाँ पर जाना चाहूँगा फरहाद के साथ, सुहाद फरहाद, जिनका T10 में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। और दूसरा यहाँ पर मैं एक रिस्की प्लेयर ले रहा हूँ कचाले को, कचाले के साथ मैं जा रहा हूँ जो कि रिसेंट में ओपन भी करते हुए नज़र आ रहे थे, प्लस बैटिंग से भी कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं बाकी अदर प्लेयर के मुकाबले में, ऐसा मैं सोच रहा हूँ, जिसके लिए उनको मैं अपनी small league की team में जगह दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर पहले बैटिंग आती है बोयान की, तो सबाउन दवेजी इम्पोर्टेंट तो रहेंगे ही। उसके बाद में देखिए मुश्ताक के ऊपर कितना ज़्यादा सिलेक्शन गया हुआ है, मतलब पब्लिक को कॉन्फिडेंस है कि भाई वो विकेट लेंगे ही इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं फ़िलहाल तो यहाँ जा रहा हूँ सबाउन दवेजी के साथ, और मैं जाना चाहूँगा वीसी के लिए। वीसी के लिए तो मैं ऋतिक तोमर को वीसी कर देता हूँ दोस्त, ठीक है। तो ये हमारे सीवीसी प्लस डेमो team हो गई। आप देख लीजिए, आप अपने हिसाब से भी चेंजेस कर सकते हो। पूरा डेटा ऑलरेडी मैंने दे दिया है। तो ये मेरी डेमो team है और ये team मेरी क्रिएट हो गई दोस्तों, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं Prediction की, Match कौन जीतेगा। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर Bohemian की team मुझे थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है दोस्तों, और जो United की team है वो भी थोड़ी उतनी खास तो है नहीं, बट थोड़ा बहुत फाइटिंग मेरे ख्याल से वो कर सकती है, क्योंकि बेस्ट बैट्समैन उनके पास है, बैट्समैन ऐसा नहीं है कि नहीं है, उनके पास बैट्समैन है और वो फाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट से Prediction का सेक्शन कहाँ गया हमारा, वहाँ पे जाते हैं और बात कर लेते हैं Match Prediction की। और एक मिनट दोस्तों, या, या आ गया small league की team प्लस Match Prediction की बात करूँ तो यहाँ पर Bohemian के जीतने के चांस 60 परसेंट के हैं और United सीसी के जीतने के चांस 40 परसेंट के हैं दोस्तों। ये मेरा Prediction है, गलत भी हो सकता है, T10 के अंदर कुछ भी हो सकता है और हो सकता है कि शुरुआत में अर्ली विकेट गिर जाए Bohemian की और बाद में लो स्कोर के ऊपर ऑल आउट हो जाए और बाद में United चेस कर ले दोस्तों, ऐसा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना दोस्तों।